ओम सिरी गनी शायनम दोस्तो एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर दिक स्वागत है दोस्तो आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच जनवरी सुक्रवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मीडियो आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चैनल दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आपकी विद्टे इस्थिती में काफी सुदार आ जाएगा अचानक से धन प्राप्ती के आवसर आपके जीवन में आएंगे जो आपके भविश्य में आपके लिए एक बहतर आर्थिक जीवन का मार्ग प्रस्तुत करेंगे शिक्षा के लिए बहतरी समय रहेगा और आज आप अच्छी उपलब्दियों को प्राप्त करेंगे दोस्तों आप में आज उड़जा का इस्तर सामान रहेगा दूसरों के साथ अच्छे वेवार से आप दिमाग से काम लेंगे साथ काम करने वाले लोग आपके लिए मददगार हो सकते हैं किसी योजना के बारे में आप विचार कर सकते हैं थोड़ा धहरे से काम लेना होगा और टकराव की इस्तितियों से आज आप बच कर चले आप शांत लहजे में बात करेंगे तो लोग आपकी काफी तारीफ करेंगे दोस्तों आपकी आर्थिक इस्तिति आज काफी बहतर रहने वाली है और आप समय पढ़ने पर अपने कुछ मित्रों और रिष्टेदारों की आर्थिक सायता करेंगे नोकरी पेसा वाले लोगों को अधिक लाब मिलेगा उन्हें मन चाई नोकरी प्राप्त होने से अच्छे धनलाब के सुरोत जुड़ेंगे इस समय में जो कुछ कार्य हो रहा है उसे सफल बनाने का प्रियास बहतर हो सकता है कुछ बिगड़े हुए कारों में सुधार होने की संभाव ना है विपरीत परिस्तितियों में कुछ धनलाब के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं आपके मन में जल्द से पैसा कमाने की तीरव इच्छा पैदा होगी यह अच्छा वक्त है जो आपके लिए काम्याबी और खुसहाली लाएगा अपने उद्दिस्यों की और सांती से बढ़ते रहें और सफलता आपको मिल सकती है अगर हालत का आपने धहरे से सामना करा तो आपको अच्छे पैड़नाम प्राप्त हो सकते हैं कामकाजिके नजरिये से आज का दिन वाके में आपके लिए बहुती अच्छा रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसंद रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगडिव हो सकता है दोस्तो आपको अपने भाई बेनों का आज पूरा शेयुग प्राप्त होगा और समाज में भी आपका और आपके परिवार का मान सम्मान बढ़ेगा आपको परिवार की जरुतों को ध्यान में रखकर कार्य करना होगा जो कई बार आपके नियंतर से बाहर होगी और इसके लिए आप परिशान भी होंगे दोस्तो साथ साथ कोई खास सौदा या बड़ा फैसला लेने से बचे कोई फैसला नहीं लेने और नतीजा नहीं मिल पाने में आप परिशान हो सकते हैं दिनवर कही न कहीं से रुकावट की इस्तिती रहेगी जो उसमें आकर किसी को भी कोई बिना मांगी सला ना दे कटिन परिश्रम से सभी कर्रे आपके पूरे होंगे लेकिन अनावशक खर्च बढ़ने से आर्थिक इस्तिती प्रतिकूल हो सकती है लेने देन में सावधानी बढ़ते हैं परिवार का माहौल अच्छा लहेगा लेकिन दोस्तों से अनबन हो सकती है संवेदन सील मामलों में समल कर चलने की आपको आज आवशक्ता है संसादनों पर खर्च होने से मानसिक असांती तथा तनाव पूर इस्तिती हो सकती है आत्म विश्वास के आभाव में कियेगे कारों में रुकावट तथा बादा उत्पन हो सकती है वेवसाइक दरश्टी से समय आपके लिए सामान ने रहने बाला है कोई नेकार योजना को विस्तार देना परिसानियों का कारण हो सकता है कोई तनाव और मतबेद आपको चिर्चड़ा और बेचेन बना सकते हैं आप अपने परिचितों पर अपने फैसले थोपने की कोशिस करेंगे तो आप अपने हितों को ही नुकसान पहुचाएंगे सुनी अंसुनी बातों पर आखें मूंद कर यकीन ना करें और उनकी सच्चाई को भली बाती परखें वानी पर नियंतर रखना होगा अन्यता कल है हुने की संभावना भी रहेगी साफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों किसी तरह की यात्रा या किसी तरह की सौपिंग इत्यादी को लेकर कहा सुनी हो सकती है ऐसे में आपको मदूर संबंद बनाए रखने का प्रियास करना आवश्क है आपके प्रियास से इस्तितिया अनुकूल हो सकती हैं आप अपने रिष्टे को नई रचनात मक्ता देंगे और उसको मजबूत बनाएंगे इस दोरान आप एक दूसरे के प्रती अत्यादिक आकर्शन भी महसूस करेंगे लेकिन ध्यान रखें मर्यादित आचनर करना ही सर्व उचित होगा साथ इसाद दोस्तों आपको अपने प्रेतम को यह भी महसूस कराना होगा कि वास्तम में यह रिस्ता आपके लिए काफी महत्व रखता है और आपका प्रेतम ही आपके लिए सब कुछ है दोस्तों आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुत अच्छा दिन शाबित होने वाला है, दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए, दोस्तो बात कर लेते हैं, जब कभ वेवशाई केरियर कैसा रहने वाला है, दोस्तो वेपार धंदा आज अच्छा चलेगा, और कारे छेत्र में सफलता मिलेगी, हलाकि कारे भार की अधिकता रहेगी जिसके चलते मेहनत आपको अधिक करनी पड़ी और पूरा दिन भागदोर में बीतेगा कामकाज के सिलसिले में आज आपको कोई छोटी आत्रा पर भी जाना पड़ सकता है जो आगे चलकर आपके लिए काफी लाबदाइक सिद्ध होंगी साथी साथ आज आ आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी दिन आज का काफी मिला जुला रहने वाला है साथ साथ आज आज आपको अपने वैवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती है जिनका आपको शकारात्मक परिणाम प्राप्त होगा जिए दोस्तो वैवसैक दरश्टी से आज की स्थिती आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छा लाब आपको प्राप्त हो सकता है जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे दोस्तो बात कर लेते हैं अज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने स्वास्त को लेकर बिल्कूल भी चिंतित होने की कोई आवश्यक्ता नहीं है आज आपका स्वास्त आपका भरपूर साथ देगा आज आपके स्वास्त के सितारे आपका भरपूर साथ देंगे आज आप अपने आपको उरजावान और बिल्कुल तनावमग तो महसूस करेंगे जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा साथी साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद साथ कन्याओं को धर बुलाकर प्रशाद सरूप उनको खीर खिलाएं तथा उन्हें दक्षणा में कुछ पैसे तथा पीले वस्तर देकर विदा करें जादोस्तों ऐसा करने से मा लक्षमी बहुत जल्द प्रसन होकर आ दो भी आपके जीवन में परेशानियों चल रही हैं समस्त परेशानियों को अंत करेंगी और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहें मा लक्षमी का असिरवास्ते बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तों मा लक्षमी का में जैमा लक्षमी अवश्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद